प्रक्राइब करेंगे प्रेयर है जो कि हमें गॉड ने जितनी भी सारे चीज़ें हमें दी है उसके लिए हम उनको थैंक यू बोल रहे हैं So, let's start the chapter Thank you for the world so sweet That means हमें जो भगवान ने हमारे जो चारो तरफ आप लोग सभी लोग ने देखा होगे कि हमारे आसपास जितनी भी सारे चीज़े हैं इतनी सारी beautiful चीज़े आप देखने को मिलेंगे आपको flowers मिलेंगे और plants मिलेंगे, trees मिलेंगे, animals मिलेंगे, अलग-अलग human beings मिलते हैं आप sky में देखे हो, stars देखते हो, sun देखते हो, moon देखते हो, birds देखते हो तो ये सारी चीज़े हमें किसने दी है? गौड ने दी ये, गौड ने बनाया है तो हम उन्हें थैंक्यू करते हैं कि उन्होंने इतनी सुन्दर चीज़े, इतनी प्यारी चीज़े हमारे लिए बनाई है थैंक्यू for the food we eat अब हम जो खाना खाते हैं For example, अगर आप वulty खहते हो, तो वो हमें कहां से मिलती है? प्लान्ट से मिलती है, और आप लोगों को तो पता होगा कि प्लान्ट क्या है, कहां से हमें मिलती है? वो नेशरल्म तिन ना वो तो भगवान के दोरा क्रियेटे 누, तो जो भी हमें food मिलते हैं अब कुछ भी खाते हो चाहे fast food काते हो चाहे vegetables खाते हो चाहे आप कुछ भी foods पर आपकोच भी healthy foods खाते हो तो वो सारी चीज़े जो हमें मिली है उन सबी चीज़ों के लिए हमें God को thank you बोलना है thank you बोलना चाहिए अब आप देखते हो कि आप सुबह जब भी उड़ते हो तो अपने विंडो पे आप देखोगे या आवाज पास में आप देखोगे पेडों पे देखोगे कहीं पे आप देखोगे तो इतनी सुन्दर सुन्दर बर्ड्स होती है सब अलग-अलग colors की होती है अलग-अलग size की होती है तो ये सारी चीज़े किस ने बनाई है भगवान ने बनाई है तो हम उनका थैंक्यू करते हैं उनको शुक्रिया करते हैं कि उन्होंने इतनी जो सुन्दर बर्ड जो बनाई है जो इतना सुन्दर गाना गाती है उनके लिए उनको हम thank you कहते है Thank you God for everything और उन सभी चीजों के लिए जो हमें भगवान ने दी है चाहे वो ये सुन्दर वर्ड बनाया हो, चाहे बर्ड के लिए बोला जाये, चाहे हमें जो food मिलता है, जो हम food खाते हैं और हमें जो ये life मिली है, उन सभी चीजों के लिए हम उनको thank you बोलते है Thank you for each happy day अब सभी के life में कुछ अच्छे moments होते हैं कुछ sad moments होते हैं तो जितने भी अच्छी चीजें हमें जो हमें happy रखती है जो भी चीजें हमें happy रखती हैं, हमें खुश रखती हैं उन सभी चीजों के लिए हम भगवान को thank you बोलते हैं for fun, for friends for work and play हम जो मस्ती करते हैं उसके लिए thank you बोलते हैं भगवान को जो हमारे इतने अच्छे friends हैं आपके पास भी अच्छे friends होंगे हैं तो जो भी हमारे friends हैं हम जो भी काम करते हैं जो भी हम खेलते हैं और इतने हमारे जो इतने अच्छे parents हमें मिले हैं तो इन सभी चीजों के लिए हम उनको thank you बोलते हैं thank you for your loving care at home at school and everywhere हम उन सभी चीजों के लिए उनको thank you करते हैं उनको thank you बोलते हैं जो हमें जितना भी हमें सारा प्यार care मतलब हमारे जो ख्याल रखते हैं जैसे हमारे family में हमारे mommy papa हमारे brothers and sisters वो सभी क्या करते हैं हमसे प्यार करते हैं हमारे ख्याल रखते हैं घर में होते हैं तो यह हमारी जो भी हमें problems होती हैं हम उनको discuss करते हैं उनको बताते हैं हमारी problems भी solve करते हैं और हमें क्या करते हैं हमें प्यार करते हैं हमारे care करते हैं तो घर में घर्ब के लिए और school में हम जाते हैं तो आपके friends होते हैं आपके teachers होते हैं आपके problems होती हैं आप अपने teachers से पूछते हैं teachers आपके problem solve करते हैं तो आपको टीचर से लव मिलता है, कियर मिलता है और ऐसे सबी जगाद जहाँ हमें लव और केयर मिल रहा है तो वो सारी चीजों के लिए हम क्या वोलते हैं? बगवान को ठैंक यूद बोलते हैं, उनको ठैंक यूद करते हैं कि उन्होंने इतना अच्छा वर्ड बनाया, हमें इतनी अच्छे भोजन खाने को मिलते हैं, उसके लिए हमें थाइंक्यू करना चाहिए, जो बर्ड उन्हें ने बनाया, जो भी पेड पौदे उन्होंने बनाया, वो सारी चीजों के लिए जो बर्ड इतने अच्छे अच्छ की, हमने खेला, हमने फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड किया, कोई काम किया, तो उन सभी चीजों के लिए हम गौट को थैंक यू बोलते हैं और हमें जो इतना सारा प्यार और हमें जो खेयर मिलता है, चाए वो घर पे हो, चाए स्कूल में हो या कहीं भी हो, तो उन सभी चीजों के लिए हम गौट को थैंक यू बोलते हैं